Hello friend, welcome to the channel Solution. जैसा कि आप जानते हैं, we believe in sharing not in selling, और हमने आज तक किसी भी एजुकेशनल कंटेंट, चाहे वो वीडियोस हों, चाहे वो नोट्स हों या आपका कोई पर्सनल सजेशन के ऊपर काम करने का तरीका हो, हमने उसके एक पैसे चार्ज नहीं किए हैं, ना कर रहे हैं और ना फ्यूचर में कभी भी करेंगे। हमने बस एक नया चीज़ स्टार्ट करा है, वो है आपका contribution in the form of join button और मेंबरशिप बटन यूट्यूब पे, जिसको ज्वाइन करके आपके जो कंट्रीब्यूशन अमाउंट होंगे उनको हम पूरी तरह से आप ही स्टूडेंट को बुक गिव अवे के फॉर्म में ट्रांसफर कर देंगे। वहाँ पे मेंबरशिप को ज्वाइन करने के बटन पे क्लिक जैसे आप करते हैं चैनल पे, तो आपको पेमेंट के लिए तीन ऑप्शन दिखते हैं, जी पे, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड। बेसिकली सबके पास डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड तो होते हैं, लेकिन कुछ के एटीएम कार्ड में बाय डिफॉल्ट जो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन है वो ऑफ होता है, जिसकी वजह से आप इसमें अपना अकाउंट क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं, एरर इनवैलिड दिखा रहा है सारी एंट्री करेक्ट भरने के बावजूद भी। सो, हम आपके रिक्वेस्ट पे एक सिंपल मेथड डिस्कस करने वाला हूं, जिसमें आप फ़ोन पे, जो कि आजकल हर कोई यूज़ करता है, उसको यूज़ करते हुए एक जी पे को रिचार्ज कर सकते हैं और वहां से मेंबरशिप ले सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, आपको बस केवल ध्यान से सुनने की आवश्यकता है, कुछ ही स्टेप्स में कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले आप फ़ोन पे इंस्टॉल कर लें, अगर इंस्टॉल है तो उसको आप ओपन कर लें। ओपन करने के बाद होम सेक्शन पर जाएंगे, बाय डिफॉल्ट होम पे ही मिलेगा। इसको नीचे स्क्रॉल करते जाइएगा, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा सी ऑल का ऑप्शन, ये मेन है। इस सी ऑल के बटन पे क्लिक करें तो आपको फिर इस तरीके के ऑप्शन दिखेंगे कई सारे, recharge and bill payment, recharge का आ जाएगा, यूटिलिटी का आ जाएगा, डोनेशन का आ जाएगा और परचेस का आ जाएगा। अब हमको यहाँ पे जो काम है वो है परचेस के अंदर। परचेस के अंदर भी कई सारे ऑप्शन हैं, बट उस पर कहीं और ना जाएं। यहाँ पे आपको दिख रहा है गूगल प्ले, ध्यान दीजिएगा, this is Google Play not pay. Google Play का मतलब क्या होता है, जहां से हम लोग ऐप को डाउनलोड करते हैं। तो जब हम ऐप को डाउनलोड करते हैं गूगल पे की मदद से, तो गूगल पे का कुछ सेक्शन यहाँ पे परचेस के लिए अलाउ करता है। तो वहाँ पे अगर आप फ़ोन पे से पैसे को इस गूगल प्ले में ट्रांसफ़र करते हैं तो आपका जो सब्सक्रिप्शन का चार्ज है ज्वाइन का, वो गूगल प्ले के अमाउंट से कट जाएगा। तो हमको क्या करना है, पहले गूगल प्ले में पैसा डालना है। सो ये गूगल प्ले को आपको क्लिक करना है। देखिए ध्यान दीजिएगा, मैं फिर से कह रहा हूँ, this is Google Play. ये आइकॉन भी देखेंगे तो यहाँ पे गूगल प्ले लिखा भी हुआ है, गूगल प्ले रिचार्ज कोड। तो यहाँ पे आपको अमाउंट डालना है। अब अमाउंट में बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट बात जो मैंने यहाँ पे लिखी भी है, इसको आप पढ़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल का मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो उसका जो प्राइस है वो मिनिमम से मिनिमम रखा गया है और एक ही लेवल है एटी नाइन रुपीज़। तो यहाँ पे आप एक बार अगर पहले मंथ में ही लेना चाहते हैं तो एटी नाइन रुपीज़ डाल करके प्रोसेस कर सकते हैं, लेकिन अगली बार लेने के लिए फिर से आपको ये प्रोसेस करना पड़ेगा। सो अगर आप इसमें पहले से कोई भी एक लमसम अमाउंट, जैसे एटी नाइन का मल्टीप्लिकेशन कितने महीने के लेना चाहते हैं, या एक कोई भी रैंडम अमाउंट जो कि हंड्रेड रुपीज़ के आगे हो, वो आप डाल सकते हैं, लाइक टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, फोर हंड्रेड, फाइव हंड्रेड, जो भी आपका इंटरेस्ट हो, या ऐसा आप मैनुअली हर महीने भी कर सकते हैं। सो यहाँ पे एक अमाउंट डाल दें।
आप जैसे ही PhonePe पे अमाउंट डालेंगे तो वो किसमें से पैसा लेना है वो आपके अकाउंट दिखाएगा। आपके जिस भी बैंक में अकाउंट होंगे वो यहाँ पे सामने आ जाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं डबल फोर नाइन फाइव, जो भी आपको confirm करना होगा कि ये आपका अकाउंट नंबर है, उसमें से आपको ट्रांजैक्शन लेने हैं, तो यहाँ पे आप उसको सेलेक्ट कर लें। उसके बाद ये पे का बटन को आपको पे कर देना है। जैसे ही पे का बटन आप क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको बताएगा google pay voucher purchase for rupees ten successfully. यहाँ पे आपको कोड वगैरह भी मांगेगा, आपका जो UPI कोड वगैरह वो एंट्री करेंगे, उसके बाद ये पेमेंट हो जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंपल सा है, या तो आप यहाँ पे देखिए google play recharge code मिला है आपको, इसको आपको कॉपी कर लेना है या तो किसी कागज़ पे नोट कर लें क्योंकि यही है, यहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं। और इसको मैं बड़ा करके अगर दिखाऊंगा तो ये देखिए इसी का मैग्निफिकेशन इस तरीके से दिखाई देगा आपको। अब एक तरीका और है इसका याद करने का कि ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में जाकर के इसको वहां से भी कॉपी कर सकते हैं। ये कॉपी का बटन है, कॉपी कर लीजिए या तो नोट कर लीजिए। अब सीधा चले जाइए google play पे। google play जहां से आप किसी भी ऐप को डाउनलोड करते हैं ना, वो जगह को बोलते हैं हम लोग google play। तो वहां पे जाएंगे तो आपको सबसे नीचे तरफ आते जाएंगे तो मिलेगा आपको रिडीम का ऑप्शन। ये रिडीम करना है आपको। रिडीम करने के लिए जैसे ही क्लिक करेंगे रिडीम को तो यहाँ पे आएगा रिडीम अ गिफ्ट कार्ड और प्रोमो कोड। अब यहाँ पे आपका मेल आईडी दिख रहा होगा, ये बहुत ज़रूरी है। आप जिस भी यूट्यूब चैनल के थ्रू या यूट्यूब आईडी के थ्रू मेंबरशिप लेना चाहते हैं उसी का मेल आईडी यहाँ पे होना चाहिए। अब यहाँ पे क्या करेंगे, एंटर कोड। तो ये जो कोड था ना पिछला वाला, ये google play recharge code, ये वाली कोड, इसको आपने कॉपी किया है तो यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिए, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए या तो टाइप कर दीजिए। और जैसे ही इस पे करेंगे, ये देखिए मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट किया और फिर आखिरी में नीचे आ रहा है रिडीम का ऑप्शन, इस पर क्लिक करें, रिडीम हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे पूछेगा पहले confirm you are about to add hundred rupees, ten rupees या हंड्रेड रुपीज़, जो भी आप वहाँ पे जमा करना चाहते हैं। ओके करके यहाँ पे confirm करें। यहाँ पे लिखेगा सक्सेसफुली रिडीम्ड। यहाँ पे मैंने अभी आपको दस रुपये ऐड करके दिखाए, पहले से मैंने और ऐड किए थे एक सौ तीस रुपये, टोटल मेरे पास एक सौ चालीस रुपये का बैलेंस है जिसे आप चेक कर सकते हैं। ओके दबाइए। इसके बाद इसका काम हो गया आपके PhonePe और google play का। इसके बाद आप चले जाइए चैनल पे, जिस भी चैनल पे आप जाकर के ज्वाइन मेंबरशिप को लेना चाहते हैं वहाँ पे जाना होगा आपको। अगर आप Solution Pharmacy के इस मेंबरशिप को ज्वाइन करना चाहते हैं जो कि कंट्रीब्यूशन है, ये कोई चार्ज नहीं है, कोई फीस नहीं है जो आपको आपके बुक्स के लिए, नोट्स के लिए, वीडियोस के लिए देना पड़ रहे हैं। ये आपका कंट्रीब्यूशन है जिसका एक हिस्सा यूट्यूब अपने पास रखेगा, फिर बाकी चीज़ हम बुक्स के लिए यहाँ पे आपको देंगे। तो यहाँ पे आप जाएंगे तो देखेंगे ज्वाइन का बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस ज्वाइन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरीके का एक पॉपअप आएगा। यहाँ पे प्राइस सब कुछ लिखा हुआ है, ध्यान से देख लीजिएगा, एटी नाइन रुपीज़ है। अब जहाँ पे पेमेंट के ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेगा। अगर आप मोबाइल से भी जाएंगे तो भी ऑप्शन आएगा, अगर आप डेस्कटॉप से जाएंगे तो भी ऑप्शन आएगा। सेलेक्ट पेमेंट मेथड, बेसिकली यहाँ पे आपका google play बैलेंस है, डेबिट कार्ड है या तो क्रेडिट कार्ड है। तो ईजी वे में हम बता रहे हैं google play से PhonePe की मदद से। तो यहाँ पे google play में आप क्लिक कर लीजिए। google play में बैलेंस मेरे पास कितना है, एक सौ चालीस रुपये, ज़रूरत कितनी है एटी नाइन रुपीज़। तो आसानी से ये पेमेंट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब इस पर आप बाय बटन पे क्लिक करें तो आपको आपका मेंबरशिप बटन ज्वाइन हो जाएगा, आपको मैसेज आ जाएगा और कंफर्मेशन भी हो जाएगा।
तो ये सिंपल कंट्रीब्यूशन था, आप इसे कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। गूगल प्ले से इस तरीके के पेमेंट को यूज़ करना बहुत ही आसान है। अगर आप कंटिन्यूसली हर महीने मेंबरशिप पे रहना चाहते हैं, क्योंकि अगर आपको अच्छा लग रहा है उनके कंटेंट, हमारे कंटेंट जो आपके बेनिफिट के लिए है, तो एटी नाइन रुपीज़ अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, मैं कहूँगा इन्वेस्ट वेस्ट नहीं, तो आप इसको या तो हर महीने इसी तरीके को फॉलो कर सकते हैं जब आपका मेंबरशिप एक्सपायर हो जाए, या तो स्टार्टिंग से, क्योंकि ये सेफ प्रोसेस है गूगल का, तो आप स्टार्टिंग से एक लमसम अमाउंट में 100, 200, 300, 400, 500 जो भी जमा करके रखना चाहें वो कर सकते हैं और वहाँ से ऑटोमेटिकली करते जाएगा। एक चीज़ याद रखिएगा कि ये जो आपने गूगल प्ले में पैसा डाला है उसे वापस अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, तो इसलिए यहाँ पे इसका यूज़ मेंबरशिप लेने के लिए ही होगा। दूसरी और ज़रूरी चीज़, जब कभी भी आपको लगता है कि आपने मेंबरशिप ले ली, मुझे नेक्स्ट टाइम नहीं लेना, तो आप कैंसिल कर सकते हैं, लेकिन ऐसा मौका आएगा नहीं, क्योंकि हम ऐसी मेहनत करेंगे जिससे आपको आपके एटी नाइन रुपीज़ काफ़ी सारे तरीके से वसूल हो जाएगा। सो फ्रेंड, मैं आपका मेंबरशिप बनने और हमारे चैनल को ज्वाइन करने के लिए इंतजार कर रहा हूँ। ज्वाइन करें, आइए और देखिए कि कैसे कैसे आप आपके इस कंट्रीब्यूशन से कितने सारे बच्चों का भला कर सकते हैं। ये तो मैं आपको ऑलरेडी वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ कि इसका यूज़ कैसे होगा। So at the last, thank you very much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।